काफ़ी डीलर्स को परेशानियां ये आ रही हैं कि कस्टमर्स टू व्हीलर्स खासकर उनकी गाड़ियां जब बंद हो जाती हैं या उनका मिक्सिंग होती है तो मिस्त्री उनको यही बोलता है कि आपका तेल ख़राब है, तो वो सीधा Petrol pump के पास चले जाते हैं। अब Petrol pump अपनी बदनामी को बचाने के लिए वो उनको दूसरे पेट्रोल से उनको रिप्लेस कर देता है, या कई बार मिस्त्री को वो, वो उनका गाड़ी का उसको खर्चा भरना पड़ता है। अदरवाइज़ मेरे ख्याल से आ, इनके नॉलेज
ethanol से दिक्कत आ रही है आप,
आ, हमें क्या सारे उसको हमें दिक्कत इसलिए आ रही है कि हमारे पेट्रोल के टैंक से बेशक जाए ना जाए, अगर किसी के गाड़ी के उसमें तेल में अगर बाई चांस किसी के टू व्हीलर के उसमें दिक्कत है या उसके उसमें पानी हो गया है, उससे भी अगर थोड़ा सा भी वो ethanol उससे मिक्स होकर पानी बनता है तो वो गाड़ी मिसिंग करना शुरू कर देती है।
यानी अगर टैंकी में कोई दिक्कत है।
जब वो मिस्त्री के पास जाता है तो वो मिस्त्री तो उसको यही बोलता है कि आपका तेल ख़राब है, और वो जो लास्ट जिससे उसने डलवाया होता है वो कल्प्रिट बन जाता है।
Petrol mei ethanol, और ethanol को लेकर पहले भी एक बार हंगामा हुआ था और आज भी सुबह ethanol को लेकर हंगामा हुआ। हंगामा हुआ आरपी Petrol pump सतवारी में, और हंगामा ये हुआ कि स्विफ्ट गाड़ी के किसी मालिक ने ये शिकायत की कि मेरी गाड़ी में टैंकी के अंदर पानी आया हुआ है। वो वीडियो भी आप लोगों ने देखी होगी और उसके बाद आपने ये भी देखा होगा कि आरपी Petrol pump के ऊपर जो आरपी Petrol pump के मालिक हैं उन लोगों ने बाजाबता दिखाया कि उनकी टैंकी के अंदर कोई पानी नहीं है। वो वीडियो भी आपने देखा है। लेकिन वीडियो के वायरल होने के बाद और इस चीज़ के वायरल होने के बाद कि 30% ethanol petrol में है, 10% की जगह हंगामा मच गया। Straight Line ने कोशिश की कि वो मालूम करे कि तथ्य क्या हैं, क्या वाकई 30% ethanol है पेट्रोल के अंदर। तो कुछ तथ्य जो हमारे हाथ लगे हैं आप तक पहुंचाएंगे। पहली बात तो ये, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन इस तेल को एक ही जगह से पूरे शहर में बांटती है। सिर्फ पूरे शहर में नहीं बल्कि 236 Petrol pump हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के, और उन 236 Petrol पंपों पर एक ही जगह से, जम्मू से एक ही जगह से तेल 236 Petrol पंपों पर जाता है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अधिकारियों से जिनसे हमारी बात हुई, उन्होंने हमें ये कहा कि वक्तन फवक्तन शिकायतें आती रहती हैं और शिकायत जब हमारे पास आती है तो शिकायत के आने के बाद हम फौरन Petrol pump पर जाते हैं, सैंपल लेते हैं, सैंपल की टेस्टिंग करते हैं, चेकिंग करते हैं और अगर किसी को दोषी पाते हैं तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाती है। ये इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का कहना है। उसके बाद इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अधिकारियों ने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि जहां पर यह क्लेम हुआ है कि 30% ethanol petrol में मिक्स है, हम इसकी भी जांच करेंगे और अगर इसमें कहीं पर भी हमें हल्का फुल्का भी लगा कि कोई सच्चाई इसके अंदर है तो इस मामले में भी हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन उन्होंने ये कहा कि सरकार की के आदेश अनुसार 10 परसेंट ethanol Petrol में मिक्स किया जा रहा है और इस 10 परसेंट ethanol को सिर्फ हमारे ही देश में नहीं, लेकिन जब आप विदेशों में भी चले जाएं तो वहाँ इसकी मात्रा जो है कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा है। ये तो बात हुई इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अधिकारियों से जो हमारी बात हुई है। मेरे साथ इस वक्त राहुल जी हैं जो इस आरपी Petrol pump के मालिक हैं। आइए इनसे समझने की कोशिश करते हैं कि तथ्य क्या हैं। राहुल जी, मुझे ये बताइए कि सुबह के किसी स्विफ्ट वाले के साथ यहाँ हंगामा हुआ था? क्योंकि आपके यहाँ तो मुझे लगता है सीसीटीवी कैमराज होंगे, उसमें तो पता चल जाएगा हंगामा हुआ था कि नहीं।
हाँ बिल्कुल सर, ऐसा कुछ नहीं है। परसों भी किसी चैनल ने कोई कोई कस्टमर है वो कहीं गाड़ीगढ़ से या कहीं से पेट्रोल डलवा के आया तो उसका यहाँ पे हमारे पंप के आगे कहीं बाइक बंद हो गया। उसने किसी न्यूज़ चैनल वाले को फ़ोन किया तो उन्होंने यहाँ पे हमारे पंप के बाहर स्टोरी की, तो हमारे पंप की इमेज को मतलब पीछे बैकग्राउंड में लिया और उसने एक स्टोरी की। हालांकि उसमें हमारे पंप का नाम नहीं था, बट फिर भी लोगों को यहाँ ऐसा लगा कि जैसे इस पंप पे
कई लोग ऐसे हैं जिन्हें शायद मालूम नहीं कि बात क्या हो रही है, तो पंप की इमेज देखकर उनको लगा कि शायद
मालूम ना हो, हाँ बात क्या हो रही है, लेकिन पंप की इमेज की देखकर उनको लगा कि यहाँ पे है। ऐसे ही शायद किसी आज गाड़ी ने तेल डलवाया होगा, या हम हर रोज़ सुबह छः बजे अपना जब पंप छः साढ़े छः बजे पंप स्टार्ट करते हैं तो हम पहले उसका सैंपल लेते हैं। उसके बाद दस बजे हमारे लॉकडाउन लॉक लग जाते हैं ऑटोमेटिकली। हम पाँच लीटर की टेस्टिंग करते हैं। हमने पाँच लीटर की टेस्टिंग के बिना तो पंप चलते ही नहीं है। तो हमने टेस्टिंग की, हमने सैंपल भी लिए एंड वो जो कि बिल्कुल सही थे, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी। और हमने अपनी सेल कंटिन्यू की। हमने कोई आठ आठ सौ नौ सौ लीटर हमने तेल सुबह से बेचा हुआ था।
पेट्रोल दे दिया,
हमारे पास कोई ऐसी कंप्लेंट नहीं आई। एक ज़रूर कंप्लेंट क्या आई कि किसी ने हमें फ़ोन करके बोला कि मेरी गाड़ी फ़लानी फ़लानी जगह पे रुक गई है। तो हमने कहा कि अब हमारा तो पेट्रोल बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन हमें ऐसा कुछ नहीं है, हमने अपना डिप मारी, हमें बिल्कुल सही था। अब उन्होंने I don't know कैसे इनको मीडिया को फ़ोन कर दिया, हमने अपनी सेल बंद कर दी। मीडिया मीडिया वाले आए, उन्होंने अपना हमारा चेक किया, हमने पूरा उनको बताया, डिप करके पूरा उनको बताया, प्रॉपर बताया कि हमारे इधर कोई वो नहीं है, पानी की कोई गुंजाइश नहीं है।
लेकिन उसके बाद इमीडिएटली आपने सेल बंद कर दी।
हाँ, सेल हमने इसलिए बंद कर दी कि हमने जब किसी ने हमें वो बोला, जहाँ हालांकि अगर होता, अगर ऐसा होता तो शायद अभी यहाँ दस बीस लोग कंप्लेंटें लेके आ गए होते।
तो
एक ही गाड़ी में तो डलेगा नहीं, डलेगा तो सबकी डलेगा, कम से कम पंद्रह बीस के तो डलेगा। तो हमें कोई और कंप्लेंट नहीं आई, लेकिन फिर भी मैं सैंपल लेके मैंने अपने इंडियन ऑयल में एक पहले उनको फ़ोटो भेजी, उसके बाद मैं कंपनी में चला गया। मैंने उनको बॉस को, अपने जो कंसर्न्ड ऑफिसर है उनको मैंने अपना वो दिखाई वो दिखाई तो बिल्कुल जो ट्रांसपेरेंसी पहले पेट्रोल में हुआ करती थी वो थोड़ी सी नहीं थी। तो मुझे मुझे लगा कि अभी ये थोड़ा सा इसमें कुछ गुंजाइश है, इसका मुझे हल बताओ और उसके बाद मैं अपनी सेल चालू करूँगा, तब तक मैं अपनी सेल चालू नहीं करूँगा। तब से मैंने
तो क्या इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तरफ से आपको कोई, उन्होंने कोई जवाब दिया अभी तक, कोई बात आपको बताई?
सर उन्होंने मुझे तो पहले बोला कि आप अगर आपका प्रोडक्ट अगर ठीक है आप सेल कंटिन्यू कर लो, हम इसको सैम्पलिंग के लिए भेजेंगे। लेकिन मैंने कहा नहीं, पहले आप सैंपल भेजिए, सैंपल चेक होने दीजिए और उसके बाद मैं अपनी सेल चालू करूँगा। I don't want कि मेरे कस्टमर्स मेरे पे इस अभी भी शक करें और ये नेगेटिव मीडिया का उसमें जाने से वो लोग ये सोचें कि इनके उसमें वो है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, हमारे कोई पानी नहीं है। हमने चेक भी कर लिया है सारे टैंक भी, और मैं हमारे टैंक में उसमें ऑटोमेटिक ऑटोमेटेड है, ऑटोमेशन में सारा एक एक उसमें दिखाता है कि उसमें पानी है कि नहीं है, वो भी हमने चेक कर लिया है, उसमें भी कोई पानी नहीं है।
अच्छा, मुझे बताएं कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन से जो हमारी बात हुई, उन्होंने कहा 236 Petrol pump हमारे हैं, 236 पेट्रोल पंपों पर जो गाड़ियां जाती हैं वो एक ही जगह से जाती हैं, एक ही जगह हमारा रिजर्वायर है, वहीं से सब जगह पर पानी पेट्रोल जाता है। वो ये कहते हैं कि अगर पेट्रोल में कोई गड़बड़ होती है, ethanol की जो परसेंटेज मात्रा बताई जा रही है, हालांकि उन्होंने ये कहा कि सिर्फ हमारे पास अथॉरिटी है ये पता करने की कि इसमें ethanol 10 परसेंट है, 5 परसेंट है, 7 परसेंट है। अगर ऐसी कोई दिक्कत होती तो बाकी पेट्रोल पंपों से भी इस तरह की शिकायत हमारे पास आती। तो मुझे ये बताएं, 236 पेट्रोल पंपों पे क्या आपके, क्योंकि आपके संपर्क में सारे पेट्रोल पंप के मालिकान रहते होंगे, क्या किसी और जगह भी कोई इस तरह की शिकायत आपके नोटिस में, क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि नहीं जी कोई शिकायत नहीं हुई है, लेकिन क्या किसी और मालिक ने आपको फ़ोन करके बताया या किसी और ने कहा कि भाई मेरे यहाँ भी ये दिक्कत आ रही है, तो चलिए मिलकर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को कहते हैं कि इसको रिजॉल्व करें?
जी ऐसा है कि 236 Petrol pump ज़रूर हैं और ये जो पेट्रोल ethanol मिक्सड आ रहा है ये ब्लेंडिंग होके पीछे वहाँ से कंपनी से पीछे से रिफाइनरी से ही आ रहा है, डिपो तो इधर है, लेकिन 236 के 236 एक दिन में तो उठाते नहीं हैं। किसी की सेल ज़्यादा है जो जिनकी एक या दो दिन के बाद गाड़ी लगती है, कईयों की हफ्ते 10 दिन के बाद गाड़ी डलती है। दिक्कत सबको आ रही है, कुछ बोल बताते हैं, कुछ अपने एंड पे ही इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं, बट काफ़ी डीलर्स को परेशानियां ये आ रही हैं कि कस्टमर्स टू व्हीलर्स खासकर उनकी गाड़ियां जब बंद हो जाती हैं या उनका मिक्सिंग होती है तो मिस्त्री उनको यही बोलता है कि आपका तेल ख़राब है, तो वो सीधा Petrol pump के पास चले जाते हैं। अब Petrol pump अपनी बदनामी को बचाने के लिए वो उनको दूसरे पेट्रोल से उनको रिप्लेस कर देता है, या कई बार मिस्त्री को वो, वो उनका गाड़ी का उसको खर्चा भरना पड़ता है। अदरवाइज़ मेरे ख्याल से आ, इनके नॉलेज
यानी ethanol से दिक्कत आ रही है आप,
हमें क्या सारे उसको, हमें दिक्कत इसलिए आ रही है कि हमारे पेट्रोल के टैंक से बेशक जाए ना जाए, अगर किसी के गाड़ी के उसमें तेल में अगर बाई चांस किसी के टू व्हीलर के उसमें दिक्कत है या उसके उसमें पानी हो गया है, उससे भी अगर थोड़ा सा भी वो ethanol उससे मिक्स होके पानी बनता है तो वो गाड़ी मिसिंग करना शुरू कर देती है।
यानी अगर टैंकी में कोई दिक्कत है।
जब वो मिस्त्री के पास जाता है तो वो मिस्त्री तो उसको यही बोलता है कि आपका तेल ख़राब है, और वो जो लास्ट जिससे उसने डलवाया होता है वो कल्प्रिट बन जाता है।
अच्छा, मुझे राहुल जी एक चीज़ और बताएं, क्या आप इस बात को मानेंगे कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन हो, एचपी हो, दोनों हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो, दोनों असफल हुए हैं अपने डीलर्स को कॉन्फिडेंस में लेने में और उनको ये बताने में कि ethanol जो है ये गाड़ी को नुकसान नहीं पहुंचाता, ये ethanol जो है गाड़ियों में क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, हम ब्लेंडिंग क्यों कम कर रहे हैं, इस ब्लेंडिंग से आपको क्या फ़ायदा होगा। या ऐसा है कि पहले जो पेट्रोल में आपको मुनाफा था वो मुनाफा कम हुआ है जो आपको परेशान कर रहा है। एक तो ये कि क्या कॉन्फिडेंस में नहीं लिया इंडियन ऑयल ने आपको और ethanol ब्लेंड कर दिया, और दूसरा ये कि क्या वाकई ये सच है कि जो पेट्रोल में पहले मुनाफा था, डीजल में पहले मुनाफा था, वो आपका कम हुआ है?
सर, मुनाफे के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है। मुनाफा तो हमारा पिछले दो साल से हमारी कोई कमीशन बढ़ाई नहीं है, that's a separate issue. और प्रोडक्ट महंगा होता है, कमीशन का परसेंटेज अगर सेम है तो वो तो ऑब्वियसली उससे थोड़ा सा फ़र्क हमें पड़ता है। लेकिन ये सिर्फ प्रॉब्लम आई है सिर्फ टाइमिंग की। अगर इन्होंने ethanol अभी लाना था तो ये अक्टूबर के बाद, मानसून के बाद ला सकते थे, जब लोगों को, और ये पहले इंफॉर्मेशन ये लोगों को दे सकते थे, जो कि उन्होंने नहीं दी।
और, और इन्फॉर्मेशन पहले लोगों को देनी थी,
और ये टाइमिंग इनकी बिल्कुल थोड़ी सी गलत हो गई।
मिसमैच कर गई,
और उससे पहले इनको चाहिए था अपने डीलर्स को बता के और अपने सारे, क्या एचपीसीएल, क्या बीपीसीएल, क्या आईओसी, इनको अपने डीलर्स के सारे टैंक फ्लश कराने चाहिए थे, जिनके बिल्कुल क्लियर करवाने चाहिए थे, जो कि ये नहीं करा पाए और उसकी वजह से कई जगह दिक्कतें आ रही हैं।
परेशानी आ रही है। अच्छा राहुल जी, बहुत ईमानदारी के साथ आप बात कर रहे हैं, एक चीज़ आपसे और समझना चाहूँगा, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन हो, जैसे आपने कहा भारत पेट्रोलियम हो या हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो, आपसे ये जानना चाहूँगा कि जब बात आती है अपने डीलर को कॉन्फिडेंस में लेने की, जब बात आती है अपने डीलर को ये बताने की कि भाई हम 10 परसेंट ethanol मिक्स कर रहे हैं, क्या आपको आपके टैंक में पेट्रोल डलने के बाद पता चला कि इसमें ethanol की ब्लेंडिंग हुई ब्लेंडिंग हुई है, या आपको पहले से मालूम था और पेट्रोल बाद में आपके पास आया?
नहीं सर, हमें दो दिन पहले पता चला।
दो दिन पहले।
आठ तारीख को आ, इनका ये स्टार्ट हुआ है, एचपीसीएल में छः तारीख को स्टार्ट हुआ है, और हमें छः तारीख को हमें वीसी करके हमें बताया गया कि आपके उसमें हम आठ तारीख से अपना ethanol का प्रोडक्ट स्टार्ट कर रहे हैं।
कोई सवाल नहीं, कोई जवाब नहीं आपसे।
वीसी में हमने इनको बोला था कि ये आप अभी मत करिए और हमारे सारे उसके टैंक्स क्लीन करवा दीजिए, because ultimately parent company तो हमारी ओ एम सीज़ हैं, हम तो उनके आगे आपसे सेलिंग एजेंट्स हैं, हम तो एजेंट्स हैं, बेसिकली कमीशन एजेंट्स हैं, हम तो उन्हीं का प्रोडक्ट ले रहे हैं और आगे बेच रहे हैं। तो हमने उनको ये रिक्वेस्ट की थी और हमने उनको लेटर भी लिखी, लेकिन उसका जब कोई जवाब नहीं आया, इसलिए हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी।
अच्छा, इसका मतलब परेशानी तो आपको है, इसमें कोई शक नहीं। आप भी अपने कस्टमर को सेफ रखने के लिए, उसकी गाड़ी को सेफ रखने के लिए आप भी नहीं चाहते कि आपके यहाँ Petrol pump के ऊपर आकर लोग हंगामे करें, मुर्दाबाद जिंदाबाद के नारे लगाएं और लोग ये शिकायत करें कि जी आपके Petrol pump से पिछले दस साल से पेट्रोल डला रहे हैं, आज मेरी गाड़ी जो है वो आपकी वजह से ख़राब हो गई।
बिल्कुल बिल्कुल, आज भी हमारे उसमें कोई ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई, हमें कोई ऐसे कंप्लेंट नहीं आई है।
अच्छा, मुझे
सिर्फ एक हाँ फ़िक्र है, फ़िक्र है, हम इसीलिए उसके हमारे कस्टमर्स हमसे दूर ना जाएं, किसी की परेशानी ना बने।
लेकिन आपको फिक्र है अपने कस्टमर
कल को कोई कहीं जा रहा हो, उसके अब उसका टाइमिंग गलत, मतलब उसकी गाड़ी बंद हो जाए, हम नहीं चाहते कि उसको दिक्कतों का सामना करना पड़े। उसके लिए हम अपनी जो कोशिश कर सकते हैं, हम अपनी सेल को नुकसान कर रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट कस्टमर खज्जल नहीं होना चाहिए, उसके लिए हम जो भी करना चाह रहे हैं कर रहे हैं।
पोस्ट कोविड जब थर्ड वेव का डर है, इसमें आप अपनी सेल का नुकसान कर रहे हैं, ये अपने आप में ये दर्शाता है कि आपको परेशानी किस हद तक है।
सब परेशानी तो है, बहुत परेशान।
अच्छा, मुझे ये बताइएगा, ये जो आपने यहाँ पर, मैं दिखाना चाहूँगा आप सभी लोगों को कि आप देख सकते हैं कि अपने कंज्यूमर को सुरक्षित रखने के लिए, उसकी गाड़ी को सुरक्षित रखने के लिए और कॉन्फिडेंस न टूटे, कॉन्फिडेंस न टूटे कंज्यूमर का इस Petrol pump के मालिक के ऊपर, इस Petrol pump के ऊपर। ये मुझे बताइएगा, ये सब चीज़ें आपने क्यों लगा के रखी है? मोटर लगी हुई है यहाँ पर, पाइप,
सर ये टुल्लू पंप है, ये टुल्लू पंप है। ये अगर बाई चांस कभी जब पानी हो जाता है तो हम इसको खींचने के लिए बेसिकली ये ये जो प्रॉपर्टी है ये सारी कंपनी की होती है, टैंक भी कंपनी का होता है, डिस्पेंसिंग यूनिट भी कंपनी का होता है, तो इनका काम भी ये कंपनी का होता है। लेकिन जबकि कभी कई बार वो अवेलेबल नहीं होते हैं वो भी, तो हमने इसको सिर्फ चेक करने के लिए कि इसमें पानी तो नहीं है, वो चेक करने के लिए हमने ये लगाया, चेक करने के लिए, जबकि हमने लगाया और हमने पाया कि इसमें कोई पानी नहीं है।
तो ये जो उस तरह आपने बाल्टी में रखा हुआ, ये क्या लाल लाल?
ये सर वो जब बिल्कुल नीचे से निकालते हैं ना, तो वो over the period of time थोड़ा सा उसमें स्लज थोड़ी सी इकट्ठी हो जाती है, वो आई है, वो लास्ट बस वही उतनी सी है निकली जो, और कुछ नहीं है।
हाँ, और कुछ नहीं है। तो ये थे राहुल जी, और आपने आरपी Petrol pump के ऊपर सुबह क्या कुछ हुआ वो आपने सुना। मगर एक बात राहुल जी की बिल्कुल सही है कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को ethanol की ब्लेंडिंग जब पेट्रोल में आपने की तो आपको पहले अपने सारे डीलर्स को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था। ethanol में जब पेट्रोल में जब ethanol मिक्स होगा उससे क्या दिक्कतें आने की संभावना है, पॉसिबिलिटी है, वो इनको बतानी चाहिए थी। और जैसे आपने यहाँ पर vaccine for all world's largest free vaccination campaign लगाया हुआ है, इसी तरह के बड़े बड़े बोर्ड आपको यहाँ पर लगाने चाहिए थे जिसमें आप बताते कि ethanol की ब्लेंडिंग से गाड़ी में, गाड़ी की माइलेज के ऊपर, गाड़ी के वाटर गा, गाड़ी के पेट्रोल टैंक के ऊपर, गाड़ी के बाकी पार्ट्स के ऊपर फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पर अगर आप करते तो शायद आज राहुल जी को परेशान होना नहीं पड़ता। शायद आज पूरा दिन कितना कितने घंटे हो गए आपको सेल बंद किए हुए?
सर अभी छः घंटे हो गए हमें बंद।
छः घंटे में कितने मतलब कितनी सेल का नुकसान है? आप अंदाज़ा लगाइए कि छः घंटे से पेट्रोल इन्होंने देना बंद कर दिया केवल इसलिए कि एक गाड़ी, ये भी नहीं कि दस बारह गाड़ियां, एक गाड़ी वाले ने फ़ोन करके ये कहा कि जनाब मैंने आपके यहाँ से पेट्रोल भरवाया है और उसके बाद मेरी गाड़ी बंद हुई है। ये अपने आप में दर्शाता है कि आरपी Petrol pump पर पेट्रोल बेचने वाले जो मालिक हैं कितने ईमानदार हैं और कितने ज़्यादा ये अपने कंज्यूमर को लेकर तटस्थ हैं और कितने ज़्यादा ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है इस मसले का निपटारा हो। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन से भी हमारी बात हुई थी, हमने उनसे जब पूछा तो उन्होंने साफ तौर पर ये कहा कि 90% पेट्रोल 10% ethanol है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ethanol जो है 30% हो, लेकिन अगर ऐसा कहीं हुआ है, शिकायतें आती रहती है, हमने संज्ञान लिया है और हम संज्ञान लेने के बाद उस सैंपल को टेस्ट करेंगे और अगर ऐसा होगा तो क्यों हुआ उसको हम, उसका पता हम ज़रूर लगाएंगे। मगर मामला वही कि Petrol pump मालिकान, एक सबसे बड़ी चीज़ कि जो मुनाफा इनको होता था उस मुनाफे का अमाउंट तो नहीं बढ़ा, लेकिन पेट्रोल के दाम बढ़ गए, डीजल के दाम बढ़ गए, ethanol की ब्लेंडिंग पेट्रोल में हो गई, लेकिन इनका मुनाफा वहीं का वहीं है। लेकिन जैसे राहुल जी ने कहा, ये बाद की बात, फिलहाल मामला सिर्फ इतना, हमारा कंज्यूमर ethanol की वजह से परेशान ना हो और हमारा शहर में नाम ख़राब ना हो।